गाउं के चाउमीन गाउं में चाउमीन का चलन अभी अच्छे से नहीं आया था लेकिन सुरेश शहर से चाउमीन बनाना सीख कर गाउं में ठेला लगाता है अरे ये केचिवा है क्या भाईया कैसे खाया जाता है अरे नहीं नहीं ये चाउमीन छावमिन शहर में खाया जाता है कितने की देर है ओ सुरेस दस उर्पे की प्लेट भरकर तब ही वहाँ शहर से पढ़ा एक लड़का आता है जरा एक प्लेट चावमिन तो देना सुरेश उसे चावमिन देता है उसे चावमिन खाता देख गाओं वाले भी उसे चावमिन ले लेते हैं और खाने लगते हैं अर वा सुरस भैया कमाल की बनाय हो, दो प्लेट मेरे बच्चों के लिए भी पाक कर दो बस फिर क्या था? सुरेश का ठेला लगता है और चावमिन खरिदने वालों की लाइन लग जाती है तब ही वहां से गाउं का साहुकार होकर गुजरता है और ये क्या भीड लगी है? लगता है जगडा हो गया है गाउं में चलू मैं अभी तो मज़े ले लू अर का है इतनी भीड लगी है यहां? लडाय हो गई है क्या? अर साहुकर सहाब ना ना कोई लडाय ना हुई है ये तो सुरेश की दुकान है चावमिन की हम लोग चावमिन खाने आए हैं आप भी खाईए ना साहुकर चौमिन खाता है और सुरेश की तरफ देखता है जो सारे दिन के पैसे गिन रहा होता है अरे सुरेश, क्या लागत है इस काम की अरे साहुकर जी आप अब आएं तो ये पूरे दस अजार रुपैर ले जाए जो पिछले साल शेहर जाने से पहले आपसे लिये थे ना लागत तो क्या का है जो आपने दिया था उसी में सीखा भी है और दकान भी खोल ली और पैसे इतने जल्ले क्या जरूरत थी कैसे जरूरत नहीं थी साहुकार जी इतना मोटा ब्याज कहां से भरते साहुकार को अब सुरेश की दुकान को हडपने की लालच आ जाती है अब साहुकार घर आ जाता है और अपनी बीवी को सारी बात पताता है हाँ जी ये तो मैंने भी सुना है कि सुरेश के हाथ की चामिन नहीं खाई तो कुछ नहीं खाया अरे हाँ हाँ सही ही कहते हैं मैं भी खाकर ही आ रहा हूँ अरे भागवान कितना अच्छा हो ना अकर वो उपासा हम लोगों को मिल जाए क्यों हाँ वो तो है लेकिन कैसे हम लोगों को तो चामिन बनाना आता ही नहीं है सहुकार और उसकी बीवी अब रोज चुपके से सुरिश की घर जाते हैं और खिडकी से उसे चामिन बनाते देखते अब क्या था दोनों को चामिन बनाना आ जाता है फिर एक रोज और सुरेंद्र तुझे सहुकार नी ने बुलाया था बोल रही थी के बेटे के जनम दिन में दस किलो चामिन का आडर देना है बना दोगे ना अरे हाँ हाँ सहुकार जी मैं जरूर बना दूँगा कब देना है घर में दस किलो चामिन और वो तो तो घर आकर बता कर लेना मैं नहीं बता पाऊंगा ठीक है, शाम को काम निप्टा कर आ जाता हूँ सुरेश सहुकार के घर जाता है लेकिन वहां मिया बीवी मिलकर उसे बंदक बना लेते हैं अरे, मुझे क्यों बांध रखा है, मुझे छोड़ दो सहुकार एक आदमी को सुरेश की निगरानी में लगा देता है और वहां से चला जाता है अगले दिन अरे, सहुकार जी, आप कबसे चाओ मेंने बेचने लगे और अपना ये सुरेश कहां गया और वो तो शहर गया है उसका कोई काम निकल आया था बोल रहा था कि जब तक वो ना आए तब तक मैं ही उसके ठेले का काम कर दू फैसे भी तो बहुत दाल ले रखे थे उसने लगता है करजा भरने के डर से भाग गया है अरे, पर वो तो बोल रहा था कि उस ते सारा करजा उतार दिया है और वो क्यों भागेगा एतना तो कमा रहा था अरे, मुझे क्या पता अरे, चाओ मिन खाना है तो बोलो नहीं तो भाग वे आसे अरे, हाँ, हाँ, दे दो, दे दो अब तो चाओ मिन खाना है पूरे गाउं के लोगों के लिए आदत ही बन गया है ना खाओ तो नीन ना आए, हाहा, तो लो और निकालो पचास रुपए, पचास रुपए क्यों, सुरेंद्र तो दस रुपए मैं देता था, अर वो पागल था, मैं थोड़ी ना हूँ, गाम वाले, जिनको चाओ मिन की लट लग गई थी, वो करते भी क्या, दे दो, अर ये लो पचास रुपए, लेकिन फिर साहुकार, उन लोगों को प्लेट में थोड़ी सी चाओ मिन रख देता है, अरे ये क्या, पैसे पाच गुना ज्यादा और चाओ मिन बस इतने इसी, अरे साहुकार सहाब भगवान से तो डरो, बस फिर क्या था, साहुकार की मन मर्जी चलने लग जाती है, और गाउवाले करते भी क्या, एक रोज, मुझे तो लगता है कि सुरेश को साहुकार ने मार डाला होगा, क्योंकि उसका काम इतना अच्छे चल रहा था, फिर वो क्यों जाता, और वो भी साहुकार की हवाले दुकान करकी, ना बाबो ना, अगले रोज, भागेबान देखो तो सरा, इस रेश भी ना कितना पागल था, जिस काम से वो ज्यादा पैसे बना सकता था, उससे इतने कम पैसे चाप रहा था, पचास रुपे प्लेट में भी गाउवाले खूब खा रहे हैं चाहुमीन, हाँ जी, और जितने में वो लोगों को दस प्लेट खिलाता था, भर भर कर हम लोग उतने में बीस प्लेट बना रहे हैं, क्यों जी? वही सुरेश, रोज भगवान से मांगता, कि बस एक बार वो किसी तरह वहां से निकलने में कामयाब हो जाए, लेकिन उसकी हर कोशिश नाकामयाब होती, फिर एक दिन, अरभागयवान, ऐसा कुछ करो कि चाउमिन बनाने का खर्च आदा हो जाए, जिससे हम लोगों को और मुनाफ़ा हो, ना जी, मुझे तो कोई तरकीब ना सूच रहे, मारा सुनो एक काम करता है, चाउमिन बनाने में जो सबजी लगती है, वो मंडी में लेने, तुम देर राज चली जाना, तब तक वो सारी सड़ी गली सबजी जो दुका अदर वहीं फेक जाते हैं, वो उटा कर ले आना फ्री में, अरे वाजीवा, आप तो बहुत समझदार हैं जी, बीवी वैसा ही करती है, लेकिन अब लोग चाउमिन खाते, तो मू बना कर, फिर एक बार, अरे राम राम राम, ये पेट में दर्द का है हो रहा है, अई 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 अई, सभी को शक हो जाता है, कि उन लोगों को चाउमिन खाने से ही ये बिमारी हो गई है, वहीं दोसरी तरफ जो आदमी सुरिश की निगरानी कर रहा था, वो सो रहा होता है, और मौका देखकर सुरिश वहां से भाग जाता है, सुरिश गाउं वालों के पास जाकर उन्हें सब कुछ बता देता है, बस अब क्या था, साहुकार के घर पुलिस पहुँच जाती है, चलो, तुमने गाउं के लोगों को खराब सबजी वाली चाउमिन खिला कर बिमार किया, और सुरिश को बंदक बनाया, साहुकार को पुलिस ले जाती है, और फिर अगले दिन से सुरिश का ठेला गाउं के बाजार में लग जाता है, जहां अब पहले से ज्यादा भीड होती है, कि विला अवगलों हेल आ कर दिंदी, जहां और से सिजई को बिला दिन से करका ठेले से जाता है,